अच्छा, तो आपको ये जानना है कि smart work क्या होता है। तो देखिए, पहले ये जान लीजिए कि smart work का मतलब क्या नहीं होता। तो smart work का मतलब कभी ये नहीं होता कि आपको मेहनत ना करनी हो, जबकि smart work में ये होता है कि आप जब मेहनत करते हो तो रिजल्ट बहुत अच्छा आता है। मतलब जो नॉर्मल लोग मेहनत करते हैं उनको जितना रिजल्ट मिलेगा, आपको बहुत कम मेहनत में उतना ही रिजल्ट मिल जाएगा। इसीलिए देखो ये बात कही भी जाती है कि जो टॉपर्स होते हैं वो कोई अलग काम नहीं करते, बल्कि काम को अलग तरीके से करते हैं, अर्थात स्मार्ट तरीके से करते हैं और बहुत कम मेहनत में बहुत ज़्यादा आउटपुट उनको मिलता है। और जब ज़्यादा मेहनत करेंगे तो बहुत ज़्यादा आउटपुट मिलेगा। तो ये बात आपको अपनानी है। जैसे कहानी के तौर पे मैं आपको बताऊं कि मान लीजिए किसी आदमी को प्यास लगे और वो अपना कुआं खुद खोदने लगे। एक दिन के लिए मान लो कहीं कोई गया, किसी को प्यास लगी और कुआं खोदने लगे अपना, लेकिन दूसरा जो इंसान होगा वो क्या करेगा, जो स्मार्ट होगा वो अपना कुआं नहीं खोदेगा, वो देखेगा कहीं अगर पहले से कोई कुआं खुदा हो या पहले से किसी ने मेहनत कर रखी हो तो उसी को कैसे अपने काम में लाया जा सके। तो इसको कहते हैं smart work. और एक स्टूडेंट के लिए जैसे smart work का ये मतलब है कि पता चला आपने एक महीने पूरा पढ़ा और एक महीने पढ़ के आपको लक्ष्मीकांत याद हुआ, लेकिन दूसरे आदमी ने मान लो 20 दिन में ही लक्ष्मीकांत को उतना पढ़ लिया जितना उसको UPSC के लिए जरूरत था, तो इसको बोलेंगे कि उसने स्मार्ट तरीके से पढ़ाई की, है ना। तो smart work का मतलब होता है कि काम को ऐसे करो जिसमें ज्यादा से ज्यादा आउटपुट मिले और वो सस्टेन करे, अर्थात आपको चीजें याद रहे। जैसे मैंने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल कैसे याद करें, ये वीडियो मैंने जो बनाई थी, आप उस वीडियो में जाके देखो कि मैंने उसको कैसे स्मार्ट तरीके से केवल 3 से 4 मिनट में याद किया और वो हमेशा के लिए याद हो गई। तो उसको कहते हैं smart work. तो समझ में आया? तो अब आज के बाद smart work plus hard work करना। चलिए।